नमस्कार दोस्तों, wealthsky के न्यू इंटरेस्टिंग एक्साइटिंग वीडियो में आप सभी लोगों का स्वागत है। मेरा नाम है सुधीर और बात करेंगे इस वीडियो में हम Nifty and bank Nifty option chain के बारे में, उसको समझने की कोशिश करेंगे, अंडरस्टैंड करेंगे यहाँ पे कि मार्केट का कल का कैसा मोमेंटम रह सकता है, क्या मार्केट साइडवेज रहेगा या फिर मार्केट जिस तेजी में था उस तेजी को कंटिन्यू करने की कोशिश करेगा आज के एक अच्छे खासे करेक्शन के बाद। तो इस चीज़ को हम समझने की कोशिश करेंगे। तो जल्दी से चलते हैं option chain डाटा पे, देखते हैं और समझते हैं। सबसे पहले मैं आपको बताना चाहता हूँ वीडियो स्टार्ट करने से पहले कि जिन लोगों ने कल का वीडियो नहीं देखा था, बेसिकली संडे का वीडियो, संडे को मैंने एक वीडियो डाला है regarding the option selling course. जी हाँ दोस्तों, जिन लोगों की डिमांड थी कि एक Option SELLING COURSE बनाया जाए और उनको चीज़ें समझाई जाए और अंडरस्टैंड की जाए, तो वो कोर्स मैंने लॉन्च कर दिया है और कल के वीडियो में मैंने सारी डिटेल्स दी हुई हैं। इवन अगर आपको सारी डिटेल्स चेक करनी है तो डिस्क्रिप्शन में जा सकते हो और वहाँ पे सारी डिटेल्स अवेलेबल है। प्लस इसी के साथ मैंने मैनी ऑफर्स में जितने भी कोर्सेज हमारे चलते थे regarding the intraday in stocks trading, regarding the index trading course और इंडेक्स ऑप्शन कोर्स, इन तीनों पे ऑफर्स रखे गए हैं। इवन इंट्राडे इन स्टॉक्स का जो कोर्स है उस पर फिफ्टी परसेंट का ऑफर है, इंडेक्स कोर्स पे फिफ्टी परसेंट का ऑफर है और प्लस जो लोग इंडेक्स ऑप्शन कोर्स खरीदना चाहते हैं और वो old student हैं उनके लिए जो फ़ीस है वो सिर्फ टू थाउजेंड रुपीज़ है और जो लोग न्यू स्टूडेंट्स बनेंगे उनके लिए जो फ़ीस है वो टू थाउजेंड फाइव हंड्रेड रुपीज़ है। तो अगर आप इंटरेस्टेड हैं, आपको लगता है कि वो आपके काम का होगा, तो आप डेफिनेटली उसको सब्सक्राइब कर सकते हैं। डिस्क्रिप्शन में सारी डिटेल्स दी हुई हैं, आप चेक कर सकते हैं। फिर भी अगर आपको कोई कन्फ्यूज़न, कोई डाउट आता है तो आप मेरे को व्हाट्सएप या कॉल करके पूछ सकते हैं। डिस्क्रिप्शन में मेरा नंबर अवेलेबल है। तो फाइनली दोस्तों मैं आ गया हूँ एनएसई की वेबसाइट पे, जहां पे हम Nifty and bank Nifty option chain data समझने की कोशिश कर रहे हैं। तो सबसे पहले आज की क्लोजिंग आप देख सकते हो ग्यारह हज़ार नौ सौ तीस की क्लोजिंग आई है। बारह हज़ार का जो हमारा टारगेट था वो आज अचीव होता हुआ दिखाई दिया है गैप अप ओपनिंग में। उसके बाद वहां से एक प्रॉफिट बुकिंग देखने को मिली और मार्केट थोड़ा सा साइडवेज रहा। ये आज का जो ट्रेडिंग सेशन था बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट ट्रेडिंग सेशन था, क्योंकि आज के ट्रेडिंग सेशन में एक स्लाइटली प्रॉफिट बुकिंग देखने को मिली है, जो कि मार्केट के लिए काफ़ी अच्छी चीज़ है अगर मार्केट को यहाँ से ऊपर जाना है और ऊपर जाके सस्टेन करना है। तो ये मत समझिएगा कि मार्केट ने आज के दिन में एक टॉप बनाने की कोशिश करी है, लेकिन हाँ, जिस तरह का ग्लोबल माहौल है हो सकता है आपको दोबारा से रिबाउंड देखने को मिले। तो option chain में अगर हम देखें और समझें कि यहाँ पे देखो सबसे पहले ग्यारह नौ सौ की पुट सोलह लाख अड़तीस हज़ार का ओपन इंटरेस्ट क्लियरली दिख रहा है यहाँ पे, और जो कि कॉल से ज़्यादा ही है। कॉल पे कितना है? ऑलमोस्ट फिफ्टीन लाख सेवेंटी फोर थाउजेंड का। तो ग्यारह नौ सौ की जो पुट है वहाँ पे काफ़ी ज़्यादा ओपन इंटरेस्ट है। इसका मतलब ग्यारह नौ सौ के नीचे जाएगा तो दिक्कत होगी, ग्यारह नौ सौ के ऊपर कोई दिक्कत नहीं है मार्केट को।
बारह हज़ार पे क्लियरली दिख रहा है आपको सत्ताईस लाख सत्तर हज़ार का ओपन इंटरेस्ट कॉल साइड पे है, लेकिन पुट साइड पे सिर्फ छः लाख का है। अब सिंपल सी चीज़ है कि जो मार्केट का Nifty का जो नेक्स्ट टारगेट है बारह हज़ार सौ का, वो आपको अचीव होता हुआ दिखाई देगा अगर Nifty बारह हज़ार के ऊपर सस्टेन कर जाता है और अगर क्लोजिंग दे देता है तो वो टारगेट फिर आपको अचीव होता हुआ दिखाई देगा। बारह हज़ार के ऊपर निकलते ही देखो रनिंग मार्केट में अगर बारह हज़ार टूटता है तो बहुत अच्छी बात है, क्योंकि देखो जब ग्यारह छः सौ बीस की हमने बात करी थी रनिंग मार्केट में तो वहाँ से ऑलमोस्ट दो सौ पॉइंट Nifty भागा। अगर बारह हज़ार से यहाँ पे रनिंग मार्केट में ये ब्रेक होता है, गैप अप में होगा और सस्टेन कर जाएगा तभी चांसेस बनेंगे ऊपर जाने के लिए। लेकिन रनिंग मार्केट में अगर ये ब्रेक होता है तो काफ़ी अच्छी बात है, क्योंकि वो एक, एक कांस्टेंट सस्टेनेबल बाइंग आती है जिसकी वजह से एक लेवल्स टूटते हैं तो वो ज़्यादा देर तक सस्टेन करते हैं as compare to gap up के। तो बारह हज़ार रनिंग मार्केट में टूटता है तो आप बारह हज़ार सौ तक के लिए एक तेज़ी कर सकते हैं। यहाँ पे क्लियरली ये मोमेंटम बनता हुआ दिखाई देगा। इसमें जो support मिलेगा वो ग्लोबल माहौल का ही मिलेगा। ग्लोबल माहौल अच्छा है, कोई भी ऐसी नेगेटिविटी नहीं है, कहीं ना कहीं यूएस मार्केट भी सपोर्ट कर रहे हैं और वहाँ पे भी जो ट्रेडिंग सेशंस हैं वो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट ट्रेडिंग सेशन रह गए हैं, क्योंकि बहुत ही जल्द यूएस इलेक्शंस हैं तो उस इलेक्शन से पहले हो सकता है आपको डाउ एक नया लाइफ टाइम हाई बनाता हुआ दिखाई दे, नैस्डैक लाइफ टाइम हाई बनाता हुआ दिखाई दे, तो वो हो सकता है। अगर हम करेंटली चार्ट को समझने की कोशिश करें तो Nifty के चार्ट पे देखो ये है जो इम्पोर्टेंट जोन है, जिस जोन को हम प्रिडिक्ट करने की कोशिश कर रहे हैं कि ग्यारह आठ सौ आपका एक बाइंग लेवल है, काफ़ी अच्छा बाइंग लेवल है। ग्यारह आठ सौ के नीचे जाएगा तो मार्केट फिर नेगेटिव हो जाएगा, ये क्लियरली आप समझ लीजिए। जब तक ग्यारह आठ सौ के ऊपर ट्रेड कर रहा है कोई प्रॉब्लम नहीं है तेज़ी करने वालों के लिए, यहाँ से बहुत ही अच्छे तरीके से रिबाउंड हो सकता है। ऊपर की तरफ जो एक ले टारगेट है वो बारह हज़ार सौ है, तो बारह हज़ार सौ के आसपास आपको प्रॉफिट बुकिंग ही करनी है। यहाँ पे आप शॉर्ट भी कर सकते हो स्ट्रिक्ट स्टॉप लॉस के साथ, और नीचे ग्यारह आठ सौ पे आप बाइंग करने की ही कोशिश करना। ग्यारह आठ सौ के नीचे अगर क्लोज देना स्टार्ट कर देता है या सस्टेन कर जाता है, ऊपर नहीं आ पाता, रेजिस्टेंस बन जाता है, तो फिर आपको और मंदी होती हुई दिखाई देगी। फिर ग्यारह छः सौ तक आपको Nifty स्लाइड करता हुआ दिखाई देगा या वहाँ तक जाता हुआ दिखाई देगा। इंपॉर्टेंट चीज़ Nifty नहीं है, इंपॉर्टेंट चीज़ है Bank Nifty, क्योंकि Bank Nifty अंडर परफॉर्मेंस कर रहा है ऑलमोस्ट अभी भी स्टिल अगर देखा जाए तो आई थिंक तो छब्बीस परसेंट का अंडर परफॉर्मेंस है अपने टॉप से। तो दूसरी चीज़ है, आप देख सकते हो कि Nifty ने जो अपना स्विंग हाई बनाया था, यहाँ पे आप देख रहे हो, यहाँ पे ये जो अगस्त के लास्ट डेट में ये स्विंग हाई बना था ग्यारह आठ सौ का, इसने उसको भी पार करके बारह हज़ार बीस तीस के एरिया तक चला गया, लेकिन Bank Nifty अभी भी उस लेवल को पार नहीं कर पाया है। तो आज का ट्रेडिंग सेशन Bank Nifty के लिए काफ़ी अच्छा है, क्योंकि ये अगर थोड़ा सा यहाँ पे कंसोलिडेट करेगा तो एक अच्छी चीज़ है। यहाँ पे आप देख रहे हो कि आज इसने ऑलमोस्ट Two hundred day moving average के आसपास ही क्लोजिंग दी है। तो देखेंगे कल का ट्रेडिंग सेशन कितना इंपॉर्टेंट रहेगा। कल के ट्रेडिंग सेशन में जो इंपॉर्टेंट लेवल है वो तेईस पाँच सौ है। तेईस पाँच सौ के नीचे गया तो फिर तेईस दो सौ तेईस हज़ार तक भी जा सकता है Bank Nifty. और अगर ये इस लेवल के ऊपर टिका रहता है तो यहाँ से ये इस तरीके से ये नीचे आया, थोड़ा सा साइडवेज गया और फिर ऊपर जाने की कोशिश कर सकता है। एक बार अगर ये तेईस दो सौ के ऊपर निकलता है, देखिए तेईस दो सौ ये लेवल था जिसकी हमने बात करी थी, इसके ऊपर निकलता है फिर इसके लिए कोई हर्डल नहीं है। और फिर ये कहाँ तक स्ट्रेच हो सकता है, ये अराउंड छब्बीस सात सौ तक स्ट्रेच हो सकता है। यानी छब्बीस सात सौ, इवन छब्बीस सात सौ नहीं, आप सत्ताईस हज़ार का टारगेट मान के चल सकते हो कि सत्ताईस हज़ार तक ये जा सकता है। तो ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट यहाँ से अगर देखा जाए तो तेईस सात सौ सत्ताईस हज़ार करीब करीब तीन हज़ार पॉइंट की रैली बन सकती है, जो कि Bank Nifty के लिए बहुत आसान होती है बैंक, क्योंकि आप देखो कि इस नी यहाँ से ये आप देख रहे हो ये लो बना था बीस हज़ार चार सौ, हमने हाई आज कितना बना दिया चौबीस दो सौ का, ठीक है। तो ऑलमोस्ट आपका देखो चार हज़ार पॉइंट से भी ज़्यादा का यहाँ से मार्केट ने एक मोमेंटम दे दिया विद इन टेन डेज। एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस, दस दिन में आज हमने एक प्रॉफिट बुकिंग दिखाई है, प्रॉपर प्रॉफिट बुकिंग, ठीक है। तो कल के ट्रेडिंग सेशन हो सकता है इसी के चैनल के अंदर ही काम काज हो। फिर हम आज हमने कंसोलिडेट कर लिया, कल कंसोलिडेट करेंगे। अगर तीन दिन का कंसोलिडेशन होता है तो there will be the chances कि एक अच्छा ब्रेकआउट हमें मिलने को मिलेगा। और अगर कल ही गैप अप हो जाता है और ऊपर मार्केट जाने की कोशिश करेगा तो मोमेंटम फिर एकदम से वापस आता हुआ दिखाई देगा। तो आपको अब नज़र रखना है किस लेवल पे, आपको नज़र रखना है वो आपको चौबीस दो सौ के लेवल पे। चौबीस दो सौ निकले तो आप अपनी लॉन्ग की पोजीशन आपने जो भी बनाई है उसमें आप क्वांटिटी ऐड कर सकते हो। अगर आपने अभी भी नहीं बनाई है तो आप उस तेज़ी की पोजीशन को चौबीस दो सौ के बाद निकलने के बाद आप सीधा सीधा ग्यारह सौ बारह सौ पॉइंट की तेज़ी कर सकते हो Bank Nifty में, वो भी स्ट्रॉन्ग क्वांटिटी के साथ, ठीक है। तो वो मोमेंटम आपको एक अच्छा मोमेंटम मिलेगा, बहुत ही शॉर्ट टर्म में मिलेगा, तो वहाँ से आपको एक प्रॉफिट काफ़ी ज़बरदस्त हो सकता है। जो तेज़ी आप करोगे उसका ये स्टॉप लॉस आप मान के चलिएगा कि आपका जो स्टॉप लॉस होगा वो करीब करीब चौबीस चार सौ पचासी, वो तेईस चार सौ पचास होगा। अगर मार्केट नीचे आ जाता है किसी भी रीज़न से तो आपको जो फाइनल टारगेट आपका जो स्टॉप लॉस है वो तेईस चार सौ पचास है। तेईस चार सौ पचास अगर टूटता है, नीचे आ जाता है, तो आपको अपनी तेज़ी की पोजीशन से एग्जिट कर देना है। ये क्लियर कट है, जो भी लॉस हो इमीडिएटली बुक कर लीजिएगा, अदरवाइज वो लॉस और भी बढ़ सकता है। ये मेरा आपके लिए सीधा सीधा व्यू है जो कि आगे आने वाले दिनों में आपके काम आ सकता है। अगर हम करेंटली ग्लोबल मार्केट की बात करें तो देखो यहाँ पे डाउ फ्यूचर अराउंड आपका एक बार रिफ्रेश कर देते हैं, देखो 73 पॉइंट ऊपर कामकाज कर रहा है, लेकिन इम्पॉर्टेंट अगर मैं इंडेक्सेस फ्यूचर की बात करूँ तो यहाँ पे आप देख सकते हो कि ये देखो आपका नैस्डैक ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट 221 पॉइंट ऊपर है, ठीक है। एस एन पी ऑलमोस्ट आपका 0.74% ऊपर है। सिर्फ डाउ है जो एक कह सकते हैं कंसोलिडेशन का सेशन दिखा रहा है, लेकिन एस एन पी 500, नैस्डैक और एस एन पी 500 एक अच्छी खासी तेज़ी की इंडिकेशन दे रहे हैं। अगर ये तेज़ी सस्टेन करती है, ऊपर के लेवल पर होल्ड करती है तो बहुत ही अच्छी बात है। आप देख सकते हो कैक, डेक्स, FTSE वगैरह ये सब एक अच्छी तेज़ी के साथ कामकाज कर रहे हैं। तो ग्लोबल माहौल तो ठीक ठाक है, कोई भी ऐसा नहीं लग रहा कि यहाँ पे मार्केट में कुछ फिलहाल नेगेटिव आने वाला है या आएगा। तो कहीं ना कहीं नैस्डैक आपका एक और नया लाइफ टाइम हाई बना सकता है, जो कि बहुत ही नज़दीक है। एक बार देख लेते हैं, ये देखो, ये देखो आज हम 12,000 के पास हैं और जो लाइफ टाइम हाई है वो अराउंड बारह चार सौ सत्तर के आसपास का है। तो ये 500 पॉइंट की रैली नैस्डैक फ्यूचर कर सकता है और ये 500 पॉइंट की रैली करेगा तो कहीं ना कहीं डाउ जोन्स भी इसके साथ साथ धीरे धीरे ऊपर की तरफ बढ़ सकता है। तो इससे पहले तो शायद लग नहीं रहा कोई प्रॉफिट बुकिंग का सेशन दिखेगा यहाँ पे। एक 12,000 पे देखेंगे कि 12,000 को किस तरीके से पार करता है। अगर आज के ट्रेडिंग सेशन में ही 12,000 को होल्ड कर लेता है तो यहाँ पे फिर आपको अगले 2-3 ट्रेडिंग सेशन में ही नया लाइफ टाइम हाई बनने का के लिए यहाँ पे पूरे पूरे चांसेस बन सकते हैं। अगर मैं करंटली एस जी एक्स Nifty की बात करूँ इंडेक्सेस फ्यूचर के हिसाब से, तो हमने जो क्लोजिंग दी थी हमने 930 पे दी थी। अगर हम बात करें तो अभी जो चल रहा है 11,986 चल रहा है, ठीक है ना। तो कहीं ना कहीं हमने भी नीचे से रिकवरी दिखा दी है ग्लोबल माहौल को देख के। तो कल फिर हमें एक गैप अप ओपनिंग देखने को मिल सकती है, फिर देखेंगे कैसा रह सकता है ट्रेडिंग सेशन। आपको फोकस करना है Bank Nifty में, क्योंकि Nifty में अब आपको जो प्रोग्रेस मिलेगी बहुत स्लो स्लो मिलेगी, लेकिन Bank Nifty हो सकता है थोड़ा सा तेज़ी दिखा सकता है और चौबीस दो सौ पे नज़र आपको रखनी है। तो आई होप दोस्तों ये पर्टिकुलर डाटा आपको समझ में आ गया होगा। दोस्तों फिलहाल इस वीडियो में इतना ही है। आई होप ये वीडियो आपको पसंद आएगा। वीडियो पसंद आता है तो लाइक और शेयर ज़रूर करिएगा और चैनल को जो सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि मैं सुधीर लेके आता रहूँगा हर दिन आपके लिए नए नए वीडियो। इसी के साथ शुक्रिया दोस्तों, जय हिंद।